Good evening to all of you. आज हम लोग PipesandCisterns में टाइम से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे कि कौन सा टैंक कितनी देर में भरेगा, जिसमें टाइमिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आज की क्लास का क्या है? Two pipes can fill a tank with water in 15 and 12 hours respectively. यानी पहला पाइप जो है वो 15 आवर्स में फिल कर रहा है, सेकंड पाइप जो है वो 12 आवर्स में फिल कर रहा है। And the third pipe can empty in 4 hours. और सी जो है ये क्या कर रहा है, इसको 4 आवर्स में एम्प्टी कर रहा है, यानी इसका जो वर्क होगा वो क्या होगा, निगेटिव। इन दोनों का वर्क जो होगा वो क्या होगा, positive. If the pipes are open in order 8 A M, 9 A M and 11 A M respectively, यानी पहला पाइप 8 बजे, दूसरा पाइप 9 और तीसरा 10 ए एम पे ओपन हुआ। क्लियर क्वेश्चन ये है कि तीन पाइप्स हैं ए बी सी, ए 8 बजे ओपन हो रहा है, बी 9 ओ पे और सी जो है वो 10 पे। तो सबसे पहले हम इनका क्या फाइंड आउट करेंगे, एलसीएम। तो एलसीएम क्या हो जाएगा, 60 लीटर। ये टाइमिंग था तो इधर एफिशिएंसी यानी 4 लीटर पर आवर्स, ये आपका 5 लीटर्स पर आवर और ये हो गया 15 लीटर्स पर आवर। ये दोनों पॉजिटिव हैं क्योंकि ये इनलेट है और ये क्या आपका निगेटिव है क्योंकि आउटलेट है। हम ये देख रहे हैं कि जब तीनों पाइप एक साथ ओपन होंगे, देखिए ए का काम क्या है प्लस फोर, बी का काम क्या है प्लस फोर, सी का काम क्या है माइनस फिफ्टीन। जब तीनों एक साथ ओपन होंगे तो जो अपना काम हो रहा है वो क्या हो रहा है, 6 लीटर्स पर आवर। यानी 6 लीटर पर आवर का मतलब क्या है कि टैंक अब खाली होना शुरू करेगा। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, द टैंक विल एम्प्टी, यानी टैंक कब खाली होगा। तो टैंक खाली होना स्टार्ट कब होगा, आफ्टर 10 ए एम। क्लियर, क्योंकि 10 बजे के से पहले तो आपका ये पाइप चलेगा नहीं, और जब तक ये पाइप चलेगा नहीं तब तक टैंक खाली नहीं होगा। तो टैंक खाली होने के लिए हमें ये पता करना पड़ेगा कि टैंक में वाटर कितना है। तो सबसे पहले आप देखिए, आप कैपेसिटी से तो जा नहीं सकते, तो जो फर्स्ट वाला पाइप है ये कब चला था, 8 बजे, और 10 बजे तीनों चलेंगे, यानी उस समय वर्क जो होगा वो क्या होगा, माइनस सिक्स लीटर पर आवर। तो ये अकेले कहीं ना कहीं 2 आवर्स काम करेगा, तो 2 आवर्स में कितना फिल कर देगा, 8 लीटर, क्योंकि 8 टू 10 ये चलना है। ऐसे ही 9 टू 10 ये 1 आवर चलेगा, तो ये 1 आवर में कितना फिल कर देगा आपका, 5 लीटर। यानी टैंक में जो टोटल वाटर है वो आपका क्या है, 13 लीटर, और जो खाली होने का है वो क्या आपका 6 लीटर पर आवर, यानी क्या हो गया two whole one by six hour. आदि बात में two whole one by six hour. अब क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, जस्ट में एट नाइन और इलेवन है यहाँ पे, ठीक है। ये जो टाइमिंग है ना, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, ये इलेवन है, एट नाइन और इलेवन, यानी ये चलेगा आपका थ्री आवर, तो थ्री आवर में कितना हो जाएगा आपका ट्वेल्व लीटर। ये चलेगा टू आवर, तो टू आवर में कितना हो जाएगा आपका टेन लीटर। यहाँ पे जो टाइमिंग है वो एट नाइन इलेवन है, तो ये थ्री आवर चलेगा, ये टू आवर, और यहाँ पे जो भरने का काम, खाली होने का काम स्टार्ट होगा वो कब होगा, ग्यारह बजे। तो टैंक में तब तक पानी कितना आ जाएगा आपका ट्वेल्व और टेन ट्वेंटी टू लीटर, यानी जो टाइमिंग बनेगी वो बन जाएगी आपकी इलेवन बाई थ्री, यानी three whole two by three hours. तो इसको हम लिख सकते हैं थ्री आवर, और ये टू बाई थ्री को हम मिनट में कर देंगे, यानी क्या बन जाएगा थ्री आवर्स फोर्टी मिनट्स। कब, ग्यारह बजे के बाद, तो यानी जो टाइम होगा ग्यारह तीन चौदह, यानी दो बज के चालीस मिनट पे टैंक जो होगा वो क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। क्लियर? तो ये आपका सिंपल सा क्वेश्चन था, नोट कर लें इसको। जो सेकंड क्वेश्चन है वो क्या दिया, pipe P and Q can fill a tank in ten hours and twelve hours respectively and C can empty in six hours. ठीक है, पी जो है वो क्या कर रहा है टेन आवर्स में, पाइप पी जो है वो टेन आवर्स में, क्यू जो है वो आपका ट्वेल्व आवर्स में, एंड सी जो है वो सिक्स आवर्स में एम्प्टी कर रहा है। ठीक है, जो आपका पाइप सी है वो क्या कर रहा है, एम्प्टी कर रहा है कितने में, सिक्स आवर्स में, यानी ये आउटलेट हो गया। एलसीएम कितना हो जाएगा सिक्सटी लीटर, इसका काम सिक्स लीटर पर आवर, इसका काम फाइव लीटर पर आवर और इसका काम टेन लीटर पर आवर। बट ये दोनों क्या होंगे पॉजिटिव और ये क्या होगा निगेटिव। अगर तीनों एक साथ चलेंगे तो टैंक क्या होगा, खाली होगा कितना, सॉरी सिक्स और फाइव इलेवन और ये टेन, यानी वन लीटर पर आवर। यानी जब अगर तीनों एक साथ चलेंगे तो टैंक फुल होगा किस स्पीड से, वन लीटर पर आवर। आगे क्या कह रहा है question, if all the three are open at seven A M, सारे को सारे को हमने कब खोल दिया, सेवन ए एम यानी सात बजे सुबह। फिर आगे क्या करा है, at what time will one fourth of the tank will fill, one fourth of the tank. तो टैंक की कैपेसिटी कितनी है सिक्सटी लीटर और इसका हमें वन फोर्थ फिल करना है, इसका मतलब फिफ्टीन लीटर हमें टैंक में पानी डालना है। और जो हमारी स्पीड है वो क्या है वन लीटर पर आवर, कब, सात बजे के बाद। तो फिफ्टीन बाई वन यानी कितना लग जाएगा आपका फिफ्टीन आवर्स, कब, सेवन ए एम के बाद। तो आपको पता है फिफ्टीन आवर्स को अगर कुछ नहीं करना तो हम लिख सकते हैं ट्वेल्व और थ्री। तो सात बजे से लेकर ट्वेल्व आवर्स का मतलब कितना हो गया सेवन पी एम, और फिर थ्री आवर्स यानी कितना हो गया आपका टेन पी एम पे टैंक हमारा क्या हो जाएगा, फुल हो जाएगा वन बाई फोर्थ। क्लियर? तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था। पी टेन आवर्स में, क्यू ट्वेल्व आवर्स में, सी सिक्स आवर्स में, सी आउटलेट है यानी वन लीटर पर आवर, टैंक की कैपेसिटी फिफ्टीन लीटर हमें फिल करना है। टोटल टाइम कितना आ गया, फिफ्टीन आवर्स। सात बजे के बाद फिफ्टीन आवर्स आप डायरेक्ट चाहें तो ऐड कर लें, सेवन प्लस फिफ्टीन कितना हो गया, ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू में से ट्वेल्व को माइनस कर लेंगे तब भी क्या आ जाएगा आपका टेन पी एम। क्लियर? फिर देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। आज की क्लास का थर्ड क्वेश्चन है वो क्या दिया हुआ आपका कि वाटर रिजर्वर है two inlets and one outlets. दो इनलेट हैं, हमने उनके नाम दे दिए ए एंड बी, और एक आउटलेट है सी। जो इनलेट है वो कितने आवर में फिल कर रहा है, थ्री आवर्स, और दूसरा जो है वो थ्री आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स। जो आउटलेट है वो कितने आवर में फिल एम्प्टी कर रहा है, वन आवर में। क्लियर? जो इनलेट है वो कब ओपन हो रहे हैं, one P M and two P M, यानी ये ओपन हुआ वन पी एम पे, ये ओपन हुआ टू पी एम पे, और जो आउटलेट है वो कब हो रहा है, थ्री पी एम पे, ये तीन बजे। यानी ये फर्स्ट क्वेश्चन की तरह ही है। कल टैंक कब खाली होगा, तो सबसे पहले हम यहाँ पे एलसीएम लेंगे, तो ये तो थ्री आवर्स ऐसे ही रह जाएगा। फोर्टी फाइव मिनट्स का मतलब क्या हो गया, three hour four, three by four का मतलब फिफ्टीन बाई फोर आवर्स, और ये आपका वन आवर्स। एलसीएम क्या बन जाएगा, सिक्सटी लीटर, सॉरी सिक्सटी नहीं थ्री और फिफ्टीन है ना, ये बन जाएगा आपका फिफ्टीन लीटर। यहाँ पे ये क्या बनेगा, फाइव लीटर पर आवर, ये क्या बनेगा फोर लीटर पर आवर, और ये बन जाएगा fifteen litre per hour. Clear? यानी जो फर्स्ट दोनों है वो क्या करेंगे आपका इनलेट है, जो लास्ट वाला है सी वो क्या है आपका आउटलेट है, तो इसका वर्क क्या हो जाएगा निगेटिव। तो जब तीनों एक साथ चलेंगे तो काम क्या होगा, सिक्स लीटर पर आवर। हमसे पूछा गया टैंक कब खाली होगा, तो डेफिनेटली टैंक कब खाली होगा आफ्टर थ्री पी एम, क्योंकि तीन बजे ये चल रहा है, इससे पहले ये दोनों क्या करेंगे, कुछ ना कुछ फिल करेंगे। अब हमें पता करना है टैंक कब खाली होगा, तो सबसे पहले ये देखना होगा कि टैंक में वाटर कितना है। तो अब आप यहाँ पे देखिए कि ये चला है वन पी एम पे, ये चला है टू पी एम पे, तो जब तीनों चलेंगे तब तक ये कितना काम करेगा, टू आवर, ये कितना काम करेगा वन आवर। तो टू आवर में ये कितना फिल करेगा, टेन लीटर्स, वन आवर में ये फोर लीटर्स। तो टैंक में वाटर कितना ऑलरेडी फोर्टीन लीटर्स, जो स्पीड है क्या है वो सिक्स, यानी सेवन बाई थ्री, यानी two whole one by three hours, इसका मतलब टू आवर्स ट्वेंटी मिनट्स, दो घंटे बीस मिनट के बाद, कब, तीन बजे के बाद। तो जो अपना आंसर आएगा कि टैंक कब खाली होगा, तो इन दोनों को मर्ज करेंगे, यानी क्या आ जाएगा फाइव Twenty sorry five twenty P M पे टैंक क्या हो जाएगा अपना, एम्प्टी हो जाएगा। आ रही बात समझ, क्योंकि थ्री पी एम के बाद से सारे वर्क करेंगे और उसके बाद से टाइम कितना लगेगा, टू आवर्स ट्वेंटी मिनट्स, इसका मतलब फाइव ट्वेंटी पे टैंक अपना एम्प्टी हो जाएगा। क्लियर, इसको नोट करें। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका काफी अच्छा क्वेश्चन है। क्या कर रहा है, अब bath can be filled by cold water pipe in ten minutes, यानी जो कोल्ड वाटर पाइप है उससे कितने मिनट्स में फिल हो रहा है ये, टेन मिनट्स में। और जो हॉट वाटर पाइप है उससे कितने में फिल हो रहा है, फिफ्टीन मिनट्स में। क्लियर, क्वेश्चन आपका काफी अच्छा है कि कोल्ड वाटर पाइप इसको टेन मिनट्स में फिल कर रहा है और हॉट वाटर पाइप इसको कितने में फिल कर रहा है, फिफ्टीन मिनट्स में। कह रहा एक पर्सन जो है ये दोनों पाइप को ओपन करके चला जाता है और कब वापस आता है, जब टैंक आपका क्या होना चाहिए था, प्रॉपर फुल हो जाना चाहिए था। लेकिन आने के बाद क्या देखता है कि ड्यू टू लीकेज, यानी कहीं ना कहीं जो वेस्ट वाला पाइप रहा वो ओपन रह गया, जिसकी वजह से टैंक फुल नहीं हुआ था, तो वो वेस्टेज वाले को क्या करता है, क्लोज करता है और उसके बाद चार मिनट और लग जाता है। बात समझ में आ रही है, यानी पहले जो भी टाइम लगना था उससे फोर मिनट्स क्या लग गया, एक्स्ट्रा लग गया। तो हमें यह पता करना पड़ेगा कि पहले टाइम कितना लगना था, तो उसके लिए टेन मिनट्स और ये आपका फिफ्टीन मिनट्स, तो दोनों का एलसीएम क्या हो गया आपका सिक्सटी लीटर्स। यानी ये क्या करेगा, सिक्स लीटर पर मिनट और ये फोर लीटर पर मिनट, दोनों मिलके टेन लीटर पर मिनट। वो पर्सन कब वापस आएगा, जब टैंक भर जाना चाहिए। तो टैंक को भरने में कितना टाइम लगता, सिक्सटी बाई टेन यानी सिक्स मिनट्स। क्लियर, यानी पर्सन जब वापस आ रहा है तो कितनी देर के बाद आ रहा है, सिक्स मिनट के बाद। लेकिन आने के बाद वो देख के आ रहा है कि टैंक फुल नहीं हुआ, क्यों, ड्यू टू लीकेज। तो वो क्या करता है, लीकेज जो है आपका उसको करता है क्लोज, और इसके बाद से फोर मिनट्स और एक्स्ट्रा लग जा रहा है। आ रही बात समझ में? तो फोर मिनट्स एक्स्ट्रा ये क्यों लग रहा है, क्योंकि टैंक में कुछ ना कुछ क्या हो गया होगा, एम्प्टी हो गया होगा। तो हम ये पता कर सकते हैं कि कितना और काम करना पड़ेगा। तो फोर मिनट एक्स्ट्रा का मतलब ये कितना काम करेंगे, टेन इंटू फोर यानी फोर्टी लीटर्स। क्लियर, और यहां पे टोटल कैपेसिटी कितनी थी, सिक्सटी लीटर, तो इनको फोर्टी लीटर्स और काम करना पड़ रहा है। इसका मतलब टैंक में पानी कितना रहा होगा, ट्वेंटी लीटर्स, बट छह मिनट के बाद कितना रहना चाहिए था, सिक्सटी लीटर। तो जितना वर्क इनको करना पड़ रहा उतना कहीं ना कहीं एम्प्टी वाले ने क्या कर दिया था, एम्प्टी कर दिया था। कितनी देर में, छह मिनट में। तो अब हम यहां पे देखेंगे कि जो एम्प्टी वाला है उसको फोर्टी लीटर्स एम्प्टी करने में लग रहा है सिक्स मिनट। तो पूरा का पूरा टैंक, तो वन लीटर अगर यूनिटरी लगाएं तो सिक्स बाई फोर्टी पूरा टैंक यानी सिक्सटी लीटर्स एम्प्टी करने में, तो six by forty into sixty यानी क्या हो जाएगा 9 मिनट्स। यानी जो एम्प्टी वाला है वो कितनी देर में टैंक को खाली करेगा, 9 मिनट्स में। क्वेश्चन देखिए एकदम सिंपल है, वो कब वापस आता है, जब टैंक भर जाना चाहिए। तो टैंक कितनी देर में भरा, 6 मिनट में, लेकिन आने के बाद 4 मिनट एक्स्ट्रा करना पड़ा। ये 4 मिनट एक्स्ट्रा कितनी, किसकी वजह से है, ड्यू टू लीकेज। तो हम ऐसे भी कह सकते हैं कि कोल्ड एंड वाटर का, कोल्ड एंड हॉट का 4 मिनट वर्क इक्वल टू एम्प्टी का 6 मिनट वर्क, यहां से भी सॉल्व कर सकते हैं। या 4 मिनट एक्स्ट्रा का मतलब 4 मिनट का काम उसने क्या किया है, खराब किया है, तो 4 मिनट में उसने कितना काम खराब किया, 40 लीटर्स। 40 लीटर्स खराब करने में उसको 6 लीटर, तो 60 लीटर्स में 9 मिनट। क्लियर? तो ये आपके क्वेश्चन का आंसर हो गया, नोट कर लें इसको भी। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए क्या कह रहा है, two pipes can fill a cistern in 14 and 16 hours respectively. 14 and 16 hours, यानी पहला आपका 14 आवर्स में, दूसरा आपका 16 आवर्स में। The pipe are open simultaneously and it is found that due to leakage in bottom 32 minute extra, यानी लीकेज की वजह से क्या लग गए, 32 मिनट एक्स्ट्रा लग गए। तो पहले हम ये पता करते हैं कि इनको कितना टाइम लगेगा। तो 14 16 7 8 56 112 लीटर्स इनका क्या हो गया, कैपेसिटी। ठीक है, अगर इसकी हम बात करेंगे तो ये क्या करेगा, 8 लीटर्स पर आवर, ये क्या करेगा आपका 7 लीटर्स पर आवर। तो जो एक्चुअल टाइम है वो आपका क्या होगा फिल करने का, अगर लीकेज नहीं होता 112 बाई 15 लीटर्स पर आवर। इसको हम सॉल्व करें तो पंद्रह से एक सौ पाँच सात बाई फिफ्टीन आवर्स, यानी 7 आवर्स और सेवन बाई फिफ्टीन को हम कर लेंगे मिनट्स में, यानी 7 आवर्स 28 मिनट्स जो था वो इनका क्या होना चाहिए था, एक्चुअल टाइम होना चाहिए। लेकिन कह रहा है कि लीकेज की वजह से 32 मिनट्स क्या हो गया, एक्स्ट्रा लग गया। आरी बात में देखिए पिछले क्वेश्चन में क्या था कि लीकेज को क्लोज किया जा रहा है, उसके बाद से हम इन दोनों को ओपन कर रहे हैं। यहां पे क्वेश्चन में ऐसा कुछ भी नहीं है, कह रहा है कि लीकेज भी साथ में चलता रहा, जिसकी वजह से 32 मिनट्स क्या लग गए, एक्स्ट्रा लग गए। यानी मान लीजिए पाइप ए था, ये फिल कर रहा था 14 आवर्स में, पाइप बी जो था वो 16 आवर्स में, और लीकेज की वजह से 32 मिनट एक्स्ट्रा, यानी अब जो टाइम लगा है वो 7 आवर्स, ये देखिए 60 मिनट्स, इसका मतलब 8 आवर्स। यानी जब तीनों पाइप एक साथ चल रहे हैं ए बी सी, तब जो टाइम लग रहा है वो क्या लग रहा है, 8 आवर्स। यहां पे सी क्या है, लीकेज है। तो अगर हम यहां पे चेक करें तो 112 लीटर, तो ये क्या होगा आपका 8 लीटर्स पर आवर, ये 16 यानी 7 लीटर पर आवर, और ये आपका 14 लीटर पर आवर जब तीनों चलेंगे। तो अब देखिए यहां पे ए की वैल्यू अपने पास क्या है, 8 लीटर पर आवर, बी की वैल्यू 7 लीटर पर आवर, और तीनों मिलके कितना है, 14 लीटर। इसका मतलब सी की जो है वो डेफिनेटली क्या है, 1 लीटर पर आवर। सी का काम क्या है, एम्प्टी करना। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सी जो है वो अकेले कितने देर में टैंक को खाली करेगा। तो टैंक की कैपेसिटी कितनी है, 112 लीटर्स, और सी की एफिशिएंसी क्या है, 1 लीटर पर आवर, यानी जो टाइम लगेगा सी के लिए वो 112 बाई 1 यानी 112 आवर्स। क्लियर? तो पिछले क्वेश्चन से थोड़ा सा चेंजेस था, वहां पे टाइमिंग अलग से दिया था क्लोज होने के बाद, और यहां पर टाइमिंग क्या दिया है, दोनों को कंबाइन होने के बाद। क्लियर? तो इसको देख लें, फिर एक दो क्वेश्चन और हम लोग देखते हैं आज की क्लास में। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या दिया हुआ है, a boy and girl together fill a cistern with water, the boy pours 4 litre of water in every 3 minutes. यानी जो बॉय है वो क्या कर रहा है आपका 4 लीटर वाटर 3 मिनट्स में, 4 litres water in 3 minutes. जो गर्ल है उसका क्या दिया हुआ है, the girl 3 litre water in 4 minutes, 3 litre water in 4 minutes. अब यहां पे ध्यान से देखिए तो दोनों की टाइमिंग क्या है, अलग-अलग है। बॉय जो है वो 3 मिनट में 4 लीटर और गर्ल जो है वो 4 मिनट में 3 लीटर, तो दोनों की टाइमिंग पहले सेम करते हैं। तो इसको 4 और इसको 4, तो हम कह सकते हैं, सॉरी इसको 4 और इसको 3 से, तो हम कह सकते हैं कि जो बॉय है वो क्या करेगा आपका 16 लीटर 12 मिनट्स में, जो गर्ल है वो आपकी 9 लीटर्स 12 मिनट में। यानी अगर 12 मिनट हम बॉय को बोले अलग से काम करने के लिए तो वो कितना करेगा, 16 लीटर्स। 12 मिनट्स हम गर्ल को करें तो वो कितना करेगा, 9 लीटर। अगर हम बोले बॉय और गर्ल दोनों मिलके कितने 12 मिनट्स में, तो बॉय प्लस गर्ल जो होंगे वो क्या करेंगे, 25 लीटर्स फिल करेंगे कितने में, 12 मिनट्स में। ये नहीं कि इसको भी ऐड कर लिए, ठीक है। ये बॉय का अलग टाइम था 12 मिनट्स, गर्ल्स का अलग टाइम था 12 मिनट्स, दोनों को एक साथ लाएंगे तो कितना करेंगे आपका 25 लीटर्स। आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कोई टैंक है जिसकी कैपेसिटी कितनी है 100 लीटर, तो कितनी देर में फिल करेंगे। देखिए क्वेश्चन कितना आसान है, दोनों मिलके तो 25 लीटर फिल करने में 12 मिनट, तो 100 लीटर्स फिल करने में बिल्कुल सिंपल। आप देखिए इसका 4 टाइम्स हो रहा तो ये भी 4 टाइम्स, यानी कितना 48 मिनट्स।
आप चाहें तो यहाँ यूनिटरी लगा ले सकते हैं कि 25 लीटर 12 में तो 1 12 बाई 25 हंड्रेड कितने ऐसे, बट यहाँ पर सीधे सीधे अगर ये 4 टाइम्स हो रहा तो ऑब्वियसली ये भी क्या हो जाएगा, 4 टाइम्स हो जाएगा, यानी लग जाएगा आपका 48 मिनट्स। इसके बाद से हम लोग देखते हैं आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। जो लास्ट क्वेश्चन है वो क्या है, to fill tank A and B can separately fill in 3 and 4 minutes, ठीक है, और जो थर्ड है वो क्या कर रहा है आपका 6 मिनट में एम्प्टी कर रहा है, यानी ए जो है वो क्या कर रहा है आपका 3 मिनट्स, बी जो है वो क्या कर रहा है आपका 4 मिनट्स, और सी जो है वो कितना ले रहा है आपका 6 minutes. Clear. A was open first, A को पहले ओपन किया गया, after 1 minute B was open, इसके 1 मिनट के बाद से बी को कर दिया गया 1 मिनट के बाद, और इसके 2 मिनट के बाद किसको कर दिया गया है, सी को कर दिया गया है, ठीक है। Find the time when the cistern will be full, कब जो है वो टैंक भरेगा। तो सबसे पहले इसका 3 मिनट्स, इसका 4 मिनट्स और इसका 6 मिनट, हम तीनों का क्या लेंगे एलसीएम, तो एलसीएम क्या आ जाएगा 12 लीटर। ये क्या हो जाएगी अपने टैंक की कैपेसिटी। अब क्या होगा, ये 4 लीटर पर मिनट, ये 3 लीटर पर मिनट और ये twelve, 2 लीटर पर मिनट। क्वेश्चन में क्या हो रहा है देखिए, कह रहा है कि तीनों तो यहां पे चलेंगे, तो इसके 2 मिनट के बाद ये ओपन हो रहा है, इसका मतलब ए जो है वो अकेले 2 मिनट तक काम करेगा, ये बात समझ में आ रही है। कह रहा है कि इसके 2 मिनट के बाद सी ओपन हुआ, तो ए अकेले कहीं ना कहीं 2 मिनट काम करेगा, तो 2 मिनट में कितना फिल कर देगा ये 8 लीटर। ये भी अकेले 1 मिनट करेगा क्योंकि इसके 1 मिनट के बाद ये और इसके 2 मिनट के बाद, यानी इसके इसके में गैप कितने का है 1 मिनट का, तो 1 मिनट ये भी काम करेगा, यानी कितना 3 लीटर। उसके बाद से तीनों एक साथ स्टार्ट हो जाएंगे तो कितना करेंगे 9 लीटर पर मिनट। <coughs> सॉरी, ऑलरेडी हम फिल कितना कर चुके हैं 11 लीटर्स। अब बचा कितना है, टोटल कैपेसिटी कितनी थी 12 लीटर, 11 लीटर्स फिल किया जा चुका है, तो बचा कितना है 1 लीटर। सॉरी, टोटल टाइमिंग देखिए क्या लग चुका है, ये नहीं कि 2 मिनट इसका 1 मिनट इसका टोटल 3 मिनट नहीं, इस 2 मिनट में ये भी 2 मिनट अकेले वर्क कर रहा है और ये 1 मिनट, यानी ऑलरेडी टाइम कितना है 2 मिनट में ही है। और 1 लीटर जो फिल करना है वो 1/9, यानी यहां पे 1/9 मिनट्स और स्टार्टिंग में 2 मिनट्स, यानी total time 2 whole 1/9 minutes. Clear.
सॉरी, तो ये जो था आपका आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्लास में हम लोग करेंगे कुछ इनलेट और कुछ आउटलेट वाले क्वेश्चन। Okay, thank you.